स्वागत है आपका आपके अपनी चैनल आदित्य मोटो राइड में और आज हम बात करेंगे साथ अपकमिंग बाइक्स के बारे में जो ये साल 2024 में भारती बजार में लॉंच होने वाली है तो यहाँ पर नमबर वन पर आती है यामहा XSR 125 इस बाइक की कीमत रहेगी एक लाख दस जार रुपे बाइक का जो लुक से वो आप सबको बहुत पसंद आने वाला है और समझे लेक्रिकल्स दिये जाते हैं आपको सामने LED हैडलाइट्स मिल जाती है बल्ब इंडिकेटर्स और पीछे आपको LED लेट ओफर करवा दी जाएगी बाइक के एंजिन की बात करने तो उसमें आपको मिलता है 124 CC का oil cooled single cylinder engine जिसमें आपको 14 BHP की power और 13 Nm का torque मिलेगा और number of gears यहाँ पर आपकुछ है मिल जाएगे बाइक में आपको digital meter मिलता है इसका जो handle bar है वो upright है तो आप straight होके राइड करोगे तो आपके back pain में भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी unibody single seat मिलती है तो आप दो लोग आराम से travel कर लोगे dual disc way single channel ABS आपको provide करवा दिये जाएगा front में आपको telescope suspension मिलेंगे और पीछा को monoshock absorber suspension मिल जाएगा अब अगर बात करेंगे बाइक कब तक भारती ये बजार में launch हो जाएगी तो March end 2024 में ये बाइक confirm भारती बजार में launch होने वाली है नमबर टू पर आती है Honda CB125R CB125R यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आने वाली है बाइक की कीमत रहेगी एक लाख रुपे बाइक का जो looks and design है वो बहुत ही शानदार है एकदम बढ़िय 4cc का single cylinder oil cooled engine जिसमें आपको 14.7bhp की power और 11.6Nm का torque मिल जाएगा और यहाँ पर number of gears यहाँ पर आपको 6 दिये जाएगे बाइक में आपको dual channel ABS दिये जाएगा all digital instrument console मिलेगा सामने आपको usd folks suspension मिलेंगे लेकिन हो सकते हैं एकर cost cutting की जाए तो आपको सामने telescopic suspension मिलेंगे और पी इस बाइक में travel कर लोगे comfortable तरीके से अब अगर बात करें यह बाइक कब तक भारती बाजार में launch हो जाएगी तो March end 2024 में यह बाइक confirm भारती बाजार में launch होने वाली है नंबर थरी पर आती है यह महाँ factor 125 यह एक कम दाम की 125cc की बाइक रहने वाली है जिसकी कीमत रहेगी 85,000 रुपीज बाइक का जो लुक्स है वो सिंपल सा ही है लेकिन फिर भी सिंपल लुक्स में भी यह बाइक देखने में बहुत ही शांदार लगती है और जुसमें आपको अलेक्टरिकल्स मिल जाते हैं उनके भी आपको बढ़िया visibility offer करवा दी जाएगी बाइक के engine की बात करें और पीछे आपको dual shock absorber suspension मिल जाएगा सामने आपको 245 mm का disc brake मिलेगा और UBS system आपको मिल जाएगा braking में तो braking भी आपको बहुती बढ़िया offer करवा दी जाएगी अब अगर बात कर लेते हैं कि यह बाइक कब तक भारती बजार में launch हो जाएगी तो April 2024 में यह बाइक confirm भारती ब बहुत ही खुबसूरत लगती है और इसको एलेक्टरिकल की visibility है जो functioning है उसमें आपको सामने LED headlight मिल जाएगी आपको LED indicators दिये जाएगे और LED till light इस बाइक में offer करवा दी जाएगी वहीं अगर बात करें बाइक के engine की बारे में तो इसमें आपको 249 CC का single cylinder liquid cool BS6 engine जिसमें आपक आपको monoshock absorber suspension मिल जाएगा dual disc with dual channel ABS आपको यह bike मिलेगी और भी बहुत सारे आपको अच्छे-च्छे features इस bike में add-on मिल जाएगे अब अगर बात करें यह bike कब तक भारती यह बज़ार में launch हो जाएगी तो April 2024 में यह bike confirm भारती यह बज़ार में launch होने वाली है नमबर 5 पर आती है Suzuki GSX R125 यह एक fully fed sports bike है जिसका budget थोड़ा सा जादा है और उसको एक fully fed 125cc की bike चीगे जिसमें अच्छा mileage मिल जाए तो इस bike के लिए थोड़ा सा weight कर सकते हैं एक लाग तीस हजार रुपेस bike की कीमत रहेगी बाइक का जो लुक से वो बहुत ही शानदार है और इसमें आपको जो electricals का setup मिलता है वो भी आपको price के साबसे बहुत ही बढ़िया offer करवा दिये जाता है वहीं अगर बात करें बाइक के engine के बारे में तो इसमें आपको मिलेगा 125cc का single cylinder liquid cooled BS6 engine जिसमें आपको 14.8 bhp की power और 12.3 newton meter का torque मिलेगा और number of gears यहाँ पर आपको 6 मिल जाने वाले हैं बात कर लेते हैं इस bike के और कुछ features के बारे में तो सामने आपको dual disc with single channel ABS मिलेगा front में आपको telescopic front suspension मिलेंगे और पीछे आपको monoshock absorber suspension मिल जाएगा इसमें आपको split street मिलेगी तो आप दो लोग आराम से comfortable होगे travel कर लोगे और बहुत ही बड़ी लुक्स आपको इस bike में मिल जाता है अब अगर बात करें ये bike कब तक भारती बाजार में launch हो जाएगी तो दोस्तो April 2024 में ये bike confirm भारती बाजार में launch होने वाली है नमबर 6 पर आती है Yamaha XSR 155 XSR 155 का का काफी लोग बेस सबरी से इंतजार कर रहे हैं क्योंकि ये एक बहुत ही शांदार bike है जिसकी pricing रहेगी एक लाख तीस हजार रुपे bike का जो look से वो बहुत ही शांदार देखने में bike बहुत ही बढ़िया लगती है और इसमें जो आपको electricals का setup मिलता है वो भी आपको price के असाब से बहुत ही बढ़िया मिल जाता है तो visibility को लेकर कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी बाइक के engine की बात करें तो इसमें आपको मिलता है 155cc का single cylinder liquid cool engine जिसमें आपको 19.3bhp की power और 14.7Nm का torque मिलेगा और number of gears यहां पर आपको चाहे मिल जाएंगे नियो retro series के अंदर यह बाइक आती है इसमें आपको fully digital instrument console दिये जाएगा इसका जो handle bar है वो upright है तो आपकी body एकदम straight रहेगी चलाते समय तो किसी भी तरह का back pain नहीं आएगा dual disc with single channel ABS आपको यहां पर मिलेगा सामने आपको USD fork suspension मिलेंगे और पीछे आपको monoshock absorbed suspension मिल जाएगा तो यह सारे features आपको इस bike में मिल जाएंगे अब अगर बात करें यह bike कब तक भारती बजार में launch हो जाएगी तो mid 2024 में यह bike confirm भारती बजार में launch होने वाली है नंबर 7 पर आती है कीवे RKF 125 यह 125cc की bike रहेगी जिसकी pricing रहेगी एक लाक रुपे bike का जो looks and design है वो बहुत ही श 25cc का single cylinder liquid cooled engine जिसमें आपको 15 bhp की power और 13 newton meter का torque मिलेगा और number of gears यहाँ पर आपको 6 मिल जाएंगे बाइक में आपको digital meter मिलेगा सामने आपको telescopic front suspension मिलेगा और बीच्छा को monoshock absorber suspension मिल जाएगा बाइक में आपको single channel ABS और dual disc brake offer करवा दिये जाएंगे अब अगर बात करेंगे ये बाइक कब तक भारती बजार में launch हो जाएगी तो mid 2024 में ये बाइक confirm भारती बजार में launch होने वाली है बाकि दोस्तों आप comment करके ज़रूर बताना कि इन 7 गाडियों में से आपको कौन सी बाइक यहाँ पर सबसे ज़्यादा पसंद आई है तो उमीदे कि आप सभी को ये